हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Dsssb द्वारा जो Assistant Teacher Nursery की वैकेंसी निकाली जाती है उसके लिए क्या-क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांग, मांगते हैं, उसका पे स्केल क्या होता है और कितनी Age Limit के उसको भर सकते हैं, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि उसके लिए Educational Qualification क्या मांगी जाती है। तो यहाँ पर है senior secondary school class 12 certificate और इंटरमीडिएट और its equivalent with at least 45% marks from a recognised board और यूनिवर्सिटी। तो सबसे पहले आपके पास ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, मिनिमम जो है वो 45% मार्क्स होनी चाहिए ट्वेल्थ में आपके। और उसके अलावा आपके पास diploma certificate in nursery teacher education programme for a during of not less than 2 year और B Ed nursery from a recognised university, तो ये भी होना चाहिए आपके पास। Must have passed in Hindi at secondary level, और आपका जो ट्वेल्थ है उसके अंदर आपके पास हिंदी कंपलसरी होनी चाहिए। और एक्सपीरियंस इसमें मांगा नहीं गया है। और इसका जो पे स्केल होता है वो 4200 का है, ये बी ग्रेड की पोस्ट होती है। अब देखते हैं कि Age Limit क्या होनी चाहिए इस पोस्ट को भरने के लिए। तो यहाँ पर जो मैक्सिमम एज है वो 30 साल की है। Age relaxation will be given as per the regarding age relaxation given below as para 6। तो अभी हम इसको डिस्कस करेंगे कि Age Limit क्या होनी चाहिए और मैक्सिमम जो है एज रिलैक्सेशन किस कैटेगरी को कितना दिया जाना चाहिए और गेस्ट टीचर के लिए क्या-क्या एज रिलैक्सेशन दिया गया है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि अगर आप गेस्ट टीचर हैं या कॉन्ट्रैक्ट टीचर हैं दिल्ली के स्कूलों में, तो यहाँ पर only those who have not availed age relaxation in previous recruitment, अगर आप इससे पहले एज रिलैक्सेशन नहीं ले चुके हैं गेस्ट टीचर का, तभी आप एलिजिबल हैं। The contractual employ working against teaching post will be eligible for one time relaxation in upper age limit up to maximum period of 5 year. तो यहाँ पर आप तभी भर सकते हैं जब आप गेस्ट टीचर हों दिल्ली के स्कूलों में, और ये वन टाइम ही रिलैक्सेशन दिया जाता है, ठीक है। और जो मैक्सिमम एज मिलेगा आपको वो मिलेगा 5 साल का एज रिलैक्सेशन। उसके लिए कंडीशन ये है कि आपने 5 साल उस डिपार्टमेंट में काम किया हो और हर साल कम से कम आपके 120 दिन वर्किंग डे होने चाहिए, ठीक है। अब आगे हम डिस्कस करते हैं बाकी कैटेगरी के लिए क्या-क्या एज रिलैक्सेशन दिया जाता है।
अब देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज कितना एज रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो यहाँ पर जो है अगर आप S C S T category से आते हैं तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर बोला गया कि जो मैक्सिमम एज है वो तीस साल होनी चाहिए। तो इसमें आपके तीस में पाँच साल और जुड़ जाएंगे तो आप पैंतीस साल तक इसको भर सकते हैं, ठीक है। ओबीसी के लिए तीन साल है, तो यहाँ पर thirty plus three thirty three हो जाएगा। और पीएच कैटेगरी से हैं आप तो आपको दस साल का एज रिलैक्सेशन, मतलब कि thirty plus ten forty years हो जाएगा। और PH plus S C S T हैं आप, पीएच भी हैं और आपके पास एस सी एस टी का सर्टिफिकेट भी है, तो आपको पंद्रह साल दिए जाएंगे, तो थर्टी प्लस फिफ्टीन फोर्टी फाइव, ठीक है। और पीएच प्लस ओबीसी है तो आपको थर्टी थर्टीन ईयर्स, तो थर्टी प्लस थर्टीन ये हो जाएगा हमारा फोर्टी थ्री ईयर्स, ठीक है। तो ये था हमारा कैटेगरी का। नेक्स्ट हमारे पास है, अगर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं और आपने कम से कम दो तीन साल जो है दिल्ली गवर्नमेंट में काम किया है तो आपको मैक्सिमम पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा और आपकी पोस्ट जो है वो ग्रुप बी की होनी चाहिए, ठीक है। Up to forty year of age, forty five year for S C S T, forty three year for O B C, for group C post. अगर आप ग्रुप सी के पोस्ट पे हैं, ठीक है, अगर आपने ग्रुप सी की पोस्ट ज्वाइन कर रखी है गवर्नमेंट में तो आपको जो एज रिलैक्सेशन है इस बेस पे मिलेगा। अगर एस सी एस टी है तो आप पैंतालीस साल तक भर सकते हैं और ओ बी सी है तो फोर्टी थ्री, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे अगर आप गेस्ट टीचर और कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर हैं, इसके बारे में भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि अगर आप गेस्ट टीचर हैं तो आपको ये वन टाइम ही एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। उसके लिए कंडीशन ये है कि आपका जो वर्किंग डे है साल में वो एक सौ बीस दिन के होने चाहिए और आप मैक्सिमम जो है वो पाँच साल के लिए ही एज रिलैक्सेशन ले सकते हैं, फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन ले सकते हैं अगर आपने पाँच साल काम किया है डिपार्टमेंट में गेस्ट टीचर के, ठीक है। तो आगे देखते हैं, आगे है अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं, group C and group B non gazetted, तो period of military service plus three years, तो आपके पास जो मिलिट्री सर्विस जितने साल आपने की है और उसमें तीन साल और ऐड हो जाएंगे, तो ये आपका। नेक्स्ट है अगर आप कश्मीरी माइग्रेंट हैं, ठीक है, तो यहाँ बोला गया relaxation in the upper age limit of five year shall be admissible to all person who had ordinary been domicile in a state of Jammu and Kashmir during the period of first day of Jan 1950 to 31st day of December 1980।